नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारा हेल्थ सेगमेंट सेहतनामा। आज हम बात करेंगे टॉन्सिल के बारे में। गले में होने वाली कोई भी समस्या काफी दिक्कत देने वाली हो सकती है। टॉन्सिल भी इन्हीं में से ऐसी कोई समस्या है जिसने आपको कभी ना कभी जरूर परेशान किया होगा। टॉन्सिल गले में पिछले हिस्से में मौजूदा दो ओवल टिश्यूज में होने वाली सूजन की स्थिति है। टॉन्सिल में मौजूदा एंटीबॉडीज गले और फेफड़े को संक्रमण को रोकने के लिए मदद करती है। हालांकि कुछ स्थिति में इसमें सूजन आ जाती है, जिसके कारण खाने पीने में तकलीफ होने लगती है। बच्चों में ये समस्या आम बात होती है। टॉन्सिल में होने वाली सूजन के कारण गले में खारिश, निगलने में कठिनाई होने लगती है, दर्द और बुखार जैसी भी चीजें होने लगती हैं। वैसे तो ये समस्या किसी को भी हो सकती है, हालांकि बच्चों और टीनेजर्स में ये दिक्कत सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। वायरस या बैक्टीरियल संक्रमण के कारण गले में मौजूदा इन टिश्यूज में सूजन आ सकती है। चलिए अब जानते हैं कि tonsils के क्या लक्षण होते हैं। tonsils की स्थिति गले में कई तरह की समस्याओं का कारण बन सकती है, जिसको लेकर सभी लोगों को विशेष सावधानी बरतते रहना चाहिए। tonsils में सफेद या पीले रंग के धब्बे देखने को मिलते हैं। गला खराब होना, निगलने में कठिनाई या दर्द, बुखार और सिर दर्द, ऐसी कई समस्या और भी आपको हो सकती है। अब जानते हैं कि tonsils के बचाव के लिए आपको क्या करना चाहिए। tonsils की स्थिति में सामान्य दवाओं से सूजन को ठीक किया जा सकता है। हालांकि अगर आपको इस तरह की दिक्कत अक्सर होती है तो इससे बचने के लिए आपको इसका इलाज करना बेहद जरूरी होता है। टॉन्सिल से बचाव के लिए ओरल हाइजीन का ध्यान रखना आवश्यक होता है। इसके अलावा इन बातों को ध्यान रखकर भी टॉन्सिल से बचाव किया जा सकता है। अपने हाथ को साफ रखें। भोजन खाने वक्त अपने हाथों को एक बार जरूर धो लीजिए, इससे भी आपके गले के संक्रमण को रोका जा सकता है। tonsils का निदान होने के बाद अपने टूथब्रश को बदलें। बच्चों के बैक्टीरियल या वायरल संक्रमण से बचाने के उपाय के बारे में जरूर बताइए। बच्चों को बैक्टीरियल या वायरल संक्रमण से बचाव के लिए जरूर उन्हें जानकारी दीजिए, क्योंकि वो खाना खाते वक्त ऐसे कई सारे वायरसेस को अपने मुंह में ले सकते हैं। अगर आप tonsils की स्थिति के प्रति अधिक सेंसिटिव हैं, हालांकि यदि आपको बार-बार टॉन्सिल की दिक्कत महसूस होती है तो एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लीजिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari media के साथ। धन्यवाद।